CITS का एंट्रेंस एग्ज़ाम जिन्होंने भी अप्लाई किया था, जो अपीयरिंग में थे, ऐसे कुछ कैंडिडेट्स को एक मैसेज आया है और सभी को आप देखेंगे चार एक बज के चार बज के एक मिनट पे शाम को फोर वन पी एम पे ही मैसेज आया है। Dear applicant, since appearing candidates of ITI diploma and engineering are not eligible for applying towards CITS course, your candidature has been rejected. This application fee will be refunded within ten days from the date of this email message. आया किससे है ये? श्री लॉजिस्टिक्स से। इसके बाद से बच्चों में एक पैनिक क्रिएट हो गया कि मेरा फॉर्म जो है वो रिजेक्ट कर दिया गया, जबकि इसमें आप जो भी एसएमएस देख रहे हैं ऐसा मेल नहीं आया, सिर्फ बच्चों को एसएमएस आया है और मेल अगर आता तो वो निमी से आता, ये श्री लॉजिस्टिक्स से नहीं आता। आगे और भी इसमें हम क्लैरिटी देखते हैं। जिस कैंडिडेट का ये आया है मैसेज, उसी की जब हमने प्रोफाइल ओपन करके देखी तो प्रोफाइल में ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है कि आपका एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट हुआ है या आप अपीयरिंग में आप नहीं बैठ सकते, ऐसा कुछ भी। तो यहाँ पे आपको हम दिखा दें, ये प्रोफाइल हमने ओपन की है, नाम एंड ये सब हम थोड़ा सा हाइड रख रहे हैं। यहाँ पे आप देखिए क्लियरली क्या लिखा हुआ है, application process completed successfully, please watch the site for regular update. तो अगर कोई भी अपडेट आती तो एसएमएस से पहले वो वेबसाइट पे भी अपडेट होती। दूसरा श्री लॉजिस्टिक, श्री लॉजिस्टिक आपको नाम से ही पता चल रहा होगा, श्री लॉजिस्टिक तो कोई ट्रांसपोर्ट या कोई समथिंग कंपनी होगी जो कुछ चीज़ें ट्रांसपोर्ट करने का लॉजिस्टिक्स टाइप का डिपार्टमेंट होगा, वो कुछ करता होगा। तो ये कैसा स्पैम मैसेज है या क्या है ये, इस पर अभी आप लोग पैनिक मत होइए जब तक निमी की तरफ से कोई क्लैरिटी नहीं आ जाती है। दूसरा हम एसएमएस एक और दिखाते हैं आपको, आ, इससे पहले ये देख लेते हैं। ये यहाँ पे जो मैसेज आया देखिए किससे आया, A X S H R log, यानी श्री लॉजिस्टिक्स। तो ए एक्स का क्या मीनिंग होता है इसको भी थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं कि जो टी आर ए आई होता है जो कंट्रोल करता है सारे नेटवर्क्स एंड सबको, उन्होंने एक रूल्स बना रखा था कि ये कोड अलॉट हुए थे सभी को। तो ए एक्स किसका कोड है यहाँ पे आप देख सकते हैं, ए एक्स है आपका एयरटेल कर्नाटका, यहाँ का कोड है। अगर एयरटेल कर्नाटका का इस टाइप का बल्क में कोई एसएमएस भेजा जाएगा तो आपको आएगा। और अगर हम बात करें तो निमी जो है वो उसका जो हेड ऑफिस है वो कहाँ पे है, चेन्नई में है, तमिलनाडु स्टेट में है। तो ये थोड़ा सा यहाँ पे और एक डाउट क्लियर करता क्रिएट करता है कि A X S H R log से क्यों आएगा। एंड दूसरी बात, इसमें कहीं भी आपका रजिस्ट्रेशन नंबर या आपका जो भी आपने C I T S registration number किया था उसका एक कोड मिलता ना आपको C I T S twenty one something करके, वो भी इसमें कहीं पे भी मेंशन नहीं है। तो श्री लॉजिस्टिक्स ऐसा क्यों एसएमएस करेगा बल्क में सभी को, या ये कोई फॉल्ट है क्या है, तो इस पर आप लोग पैनिक मत होइए। वेबसाइट पे हमने आपको दिखाई दिया, आप सब लोग अपना लॉगिन करके वहाँ पे देख लीजिए कि आपका लॉगिन करने पे भी सेम चीज़ आपको वहाँ दिख रहा है क्या। लॉगिन करने पे क्या आपको दिख रहा है कि आपका एप्लीकेशन जो है यहाँ पे रिजेक्ट किया जा चुका है, आप एग्जाम में नहीं बैठ पाएंगे, आपकी फ़ीस वापस होगी। अगर ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है तो आप इस पर पैनिक मत होइए, इस पर क्लियरिटी का वेट करिए। बाकी निमी को हमने जो है एक मेल भी कर दिया है, देखते हैं उस पर जो भी रिप्लाई आता है आपको हम इसी चैनल पे ज़रूर अपडेट दे देंगे। तो चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, अगर पुराने हैं तो सभी के साथ इसको शेयर कीजिए, जिससे किसी में भी ऐसा पैनिक या ऐसा एक कन्फ्यूजन क्रिएट ना हो। उस मैसेज को अभी तक फ़िलहाल आप इग्नोर करिए जब तक कि आपके यहाँ प्रोफाइल में ओपन करने पे ऐसा कुछ नहीं दिखाता है। तो यही एक छोटी सी अपडेट देनी थी। बाकी आ, और बिग अपडेट्स या जो भी स्टडी की वीडियो जो चैनल पे आती रहती हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much.